हेलो दोस्तों, आज हम fact check पे एक नया वीडियो लेके आए हैं which is based on the movie Oppenheimer. Oppenheimer को हम सबने बहुत प्यार दिया और हमें ये मूवी बहुत पसंद भी आई, लेकिन एक्चुअली ये मूवी हमें क्या बताना चाहती थी? माना इस मूवी में हमें 1945 का इतिहास दिखाया गया, हल्का कोल्ड वॉर के बारे में दिखाया गया, वर्ल्ड वॉर टू के बारे में दिखाया गया और साथ ही साथ हमें फिजिक्स के अलग अलग टॉपिक्स जैसे कि फिजन, फ्यूजन, साथ ही साथ हमें न्यूक्लियर बॉम्ब बनाने का तरीका भी कहीं ना कहीं दिख गया। लेकिन इस मूवी ने एक्चुअली हमें क्या दिखाया? वो था एक साइंटिस्ट का माइंडसेट। एक साइंटिस्ट क्या गिल्ट में नहीं रहेगा कि उसके कारण इतने सारे लोग मारे गए। और हमें मूवी में लास्ट लास्ट में j Robert Oppenheimer के फेस में गिल्ट दिख रहा था कि उन्हें इस बात का गिल्ट था कि वर्ल्ड वॉर उनके कारण एंड हुआ, लेकिन जो न्यूक्लियर बॉम्ब उन्होंने बनाया था उस कारण से कितने सारे लोग मारे गए। लेकिन j Robert Oppenheimer का जो गिल्ट था ना, वो कहीं सही था तो कहीं गलत भी था। सही इसलिए क्योंकि उनका बनाया बॉम्ब दुनिया में इतने सिविलियंस की जान ले चुका था, लेकिन गलत इसलिए कि उस बॉम्ब के कारण लोगों को वॉर का सबसे गंदा इफेक्ट पता लगा और उसी के कारण शायद कभी cold war world war three में कन्वर्ट नहीं हुआ, क्योंकि लोगों को पता था इस बार कोई वॉर हुआ तो बहुत डिजास्ट्रस ही हो जाएगा। हमने बाद में हिस्ट्री में कई सारी जगह पे देखा भी कि बहुत सारे ऐसे पॉइंट्स हैं जब कोल्ड वॉर वर्ल्ड वॉर में कन्वर्ट हो सकता था। मेन पॉइंट था क्यूबन मिसाइल क्राइसिस जो 1962 में हुआ, लेकिन शायद कभी कोल्ड वॉर वर्ल्ड वॉर में बना नहीं, उसका रीज़न कहीं ना कहीं ये Atom bomb ही था।